अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Vaneeza और आप देख रहे हैं kitchen with Vaneeza YouTube channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और झटपट बनने वाले ईद स्पेशल dahi baray recipe. तो dahi baray बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, तो सबसे पहले एक कटोरी Besan लेंगे, आधा किलो दही लेंगे, दूध लेंगे आधा कप, आधा ग्लास पानी, एक चौथाई सा लाल मिर्च, एक चौथाई सा नमक, एक ग्रीन मिर्च, थोड़ा सा पुदीना और थोड़ा सा धनिया लेंगे। मैंने फ्रीज़र का लिया है, आप फ्रेश भी ले सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप कर लें, एक मीडियम साइज़ का आलू इसे बॉईल कर लें, हाफ कटोरी इमली की चटनी, बेकिंग पाउडर हाफ टी स्पून, एक टेबलस्पून चाट मसाला, एक चौथाई सा नमक, एक चौथाई सा लाल मिर्च। तो ये थी हमारी सारी चीज़ें। अब बनाना शुरू करते हैं। अब इन सारी चीज़ों में थोड़ा सा पानी डाल के ब्लेंडर में ग्राइंड कर लेंगे और इसकी चटनी बना लेंगे। तो चटनी हमारी बन चुकी है। अब एक बाउल लेंगे, बाउल में Besan शामिल करें, लाल मिर्च शामिल करें, नमक डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालें और इसे मिक्स कर लें। अब बेकिंग पाउडर शामिल करें, पानी डालें और इसे मिक्स कर लें। Besan को आपने बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना और बहुत थिक भी नहीं करना। Besan हमारा मिक्स हो चुका है। हम इसको इस तरह का बनाएंगे, आप देख सकते हैं। अब कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में ऑयल शामिल करेंगे। ऑयल को गर्म होने दें और चम्मच की मदद से Besan को कढ़ाई में डालते जाएं और इसके बड़े बनाते जाएं। एक एक करके डालते जाएंगे, इकट्ठे नहीं डालने। आंच आपने मीडियम रखनी है। बड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं, लाइट ब्राउन कलर आ चुका है। ऑयल निकालते जाएं और प्लेट में रखते जाएं। इसी तरह रखा करें जिस तरह मैं कर रही हूँ। इस तरह ऑयल अच्छी तरह निकल जाता है। तो बड़े हमारे तैयार हो चुके हैं। अब एक बाउल लें, बाउल में पानी डालें और इसमें बड़ों को शामिल करते हैं। बड़ों को 10 मिनट के लिए पानी में छोड़ दें। तो 10 मिनट हो चुके हैं। अब हाथ की मदद से बड़ों को दबाते जाएंगे और प्लेट में रखते जाएंगे। इसी तरह सारे बड़े कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ज़ोर से प्रेस नहीं करेंगे वरना बड़े हमारे टूट जाएंगे। अब एक बाउल लेंगे, बाउल में दही शामिल करें। दही को कांटे की मदद से अच्छी तरह फेंट लें। अब दही में दूध शामिल करें और दूध को भी अच्छी तरह फेंट लेंगे। बाउल में से एक कटोरी दही निकाल लें और इसे साइड पे कर दें। कटोरी में जो हमने दही लिया था, अब इसमें चाट मसाला शामिल करेंगे। सारा चाट मसाला नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए बचा लेंगे। अब चाट मसाले को दही में अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब एक प्यारी सी डिश लेंगे और बारी-बारी इसमें बड़े रखते जाएंगे। अब सारे बड़ों को इसी तरह रखते जाएं। तो बड़े हमने रख लिए हैं। अब ग्रीन चटनी लेंगे और सारे बड़ों पर बारी-बारी चम्मच की मदद से ग्रीन चटनी डालते जाएंगे। अब इसी तरह इमली की चटनी लेंगे और चम्मच की मदद से बड़ों पर डालते जाएंगे।
तो इमली की चटनी हमने डाल ली है। अब बॉईल हुए हुए आलू लेंगे और सारे बड़ों पर डालते जाएंगे। तो आलू हमने डाल लिए हैं। अब चॉप हुआ हुआ प्याज लेंगे और उसे भी बड़ों पे डाल देंगे। अब प्याज डालने के बाद चाट मसाले वाला दही जिसमें हमने चाट मसाला मिक्स किया था, अब उस दही को डालेंगे। तो चाट मसाले वाला दही हमने डाल लिया है। अब सादा दही लेंगे जो हमने बाउल में बचाया था, इसके ऊपर डालेंगे। सारे दही को अच्छी तरह बड़ों पर डाल दें। अब इसी तरह सारे बड़ों पे इमली की चटनी डाल लेंगे। तो इमली की चटनी के बाद अब चाट मसाला लें और चाट मसाले को बड़ों के ऊपर स्प्रिंकल कर दें। तो चाट मसाला हमारा स्प्रिंकल हो चुका है। तो तैयार है हमारे ज़बरदस्त से मज़ेदार से झटपट बनने वाले ईद स्पेशल dahi Baray recipe. अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की नोटिफिकेशन को दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अल्लाह हाफिज़।